हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं आर के सिंह एंड आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सेंट्रीपेटल एंड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कुछ प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस। तो दोस्तों चलो करते हैं क्लास को शुरू। लेकिन क्लास स्टार्ट करने से पहले जो सभी दोस्त हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड अपने दोस्तों में क्लास को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों चलो करते हैं क्लास को स्टार्ट। दोस्तों जैसे कि हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में सेंट्रीपेटल एंड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को डिस्कस किए हैं, तो आज के इस क्लास में हम लोग उन्हीं दो टॉपिक से रिलेटेड दो टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। क्या क्या है आज का टॉपिक हमारा? Banking of road and bending of cyclist या फिर बाइक राइडर। ठीक है दोस्तों, इन दो टॉपिक को आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का हमारा पहला टॉपिक क्या रहने वाला है? Banking of roads and दूसरा टॉपिक Bending of Cyclist और बाइक राइडर। ठीक है, तो दोस्तों इन दो टॉपिक को समझने के लिए हमें चाहिए होगा सेंट्रीपेटल एंड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का कंसेप्ट, जो कि हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में ही समझ के रखा है। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा होगा तो डेफिनेटली देख लीजिए, लिंक आपको मिल जाएगा हमारे डिस्क्रिप्शन पे, या फिर हमारे चैनल को विजिट करिएगा एंड वहाँ पे इंजीनियरिंग फिजिक्स का प्लेलिस्ट सर्च करिएगा एंड वहाँ पे आपको प्रीवियस लेक्चर मिल जाएगा, force and motion nine number class. ठीक है दोस्तों, चलो तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे बैंकिंग ऑफ रोड से, देन उसके बाद bending of cyclist and bike rider. ठीक है, एंड आखिर में हम लोग क्या करेंगे, banking of road and bending of cyclist से एक एक करके न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी सॉल्व करेंगे। तो क्या होता है दोस्तों बैंकिंग ऑफ रोड, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। यहाँ पे देखो दोस्तों, मान लेते हैं एक रोड है जो कि बिल्कुल स्ट्रेट है, बिल्कुल सीधा रोड है। तो सीधे रोड में, ठीक है, सीधे रोड में जो क्रॉस सेक्शन होता है, मान लेते हैं ये हमारा कोई एक नेशनल हाईवे है, ठीक है, तो इसका जो क्रॉस सेक्शन रहने वाला है बिल्कुल स्ट्रेट पोर्शन में, इसका क्रॉस सेक्शन कुछ इस तरह से होता है। ये मान लेते हैं हमारा हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है, ये हमारा ज़मीन है, तो इसके ऊपर अगर रोड रहता है तो रोड का क्रॉस सेक्शन कुछ इस तरह से रहता है। ठीक है, ओके, ये रोड मटेरियल है एंड इसके नीचे बहुत कुछ रहता है। ठीक है, तो ये हमारा रोड का मटेरियल है, इसके ऊपर हमारा व्हीकल्स चलता है। तो ये जो क्रॉस सेक्शन है दोस्तों, देखो यहाँ पे दो साइड, दो एजेस जो है, ये दो एजेस थोड़ा सा नीचे रहता है एंड सेंटर ये थोड़ा सा ऊपर रहता है। इसको हम लोग क्राउन कहते हैं, क्राउन। ठीक है, ये है आपका क्राउन। इसको क्यों दिया जाता है, ऐसा शेप क्यों दिया जाता है? देखो दोस्तों, बारिश के समय, बारिश के समय ये जो बारिश का पानी है ये रोड में ना रहे, इसके लिए दिया जाता है इस तरह का शेप। ठीक है ना, इस तरह का शेप। अगर बारिश में पानी यहाँ पे रुक जाए, पानी यहाँ पे कहीं जमा होने लगा, तो फिर हमारा जो रोड का मटेरियल है वो ख़राब हो जाएगा। ठीक है, एंड अल्टीमेटली हमारा पूरा रोड जो है ख़राब हो जाएगा। ठीक है, तो आपने देखा होगा बारिश के वक्त रोड जो है ज़्यादा ख़राब होते हैं। क्यों? अगर पानी यहाँ पे जमने लगा तो फिर रोड मटेरियल वहाँ से ब्रेक करना स्टार्ट कर देता है एंड आखिर में रोड जो है हमारा ख़राब हो जाता है। ठीक है, तो ये तो था स्ट्रीट पोर्शन पे। अभी अगर इस रोड में कोई कर्व आ जाए, मतलब कोई टर्निंग आ जाए, ठीक है, यहाँ से टर्निंग स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे एंड होगा, इसके बाद फिर से स्ट्रेट होगा। तो ये जो कर्व पोर्शन है दोस्तों, ठीक है, ये जो टर्निंग है, ओके, इस टर्निंग में जो क्रॉस सेक्शन होगा रोड का वो इस तरह का नहीं होगा, थोड़ा सा अलग सा होगा, थोड़ा सा अलग सा होगा। कैसा होगा, यहाँ पे मैं इसको ड्रॉ कर लेता हूँ। देखो ये कर्व पोर्शन में अगर मैं इस सेक्शन को ड्रॉ करूँ तो कुछ इस तरह से होगा। जो इनर एज होगा वो थोड़ा सा नीचे रहेगा एंड जो आउटर एज होगा वो थोड़ा सा ऊपर रहेगा। तो रोड का क्रॉस सेक्शन कुछ इस तरह से होगा। ओके, देखो कर्व किधर ले रहा है दोस्तों, कर्व इधर ले रहा है, तो ये है इनसाइड, मतलब ये है आपका इनर एज एंड ये है आउटर एज, ठीक है ना, ये आउटर एज है, ये इनर एज है, एंड यहाँ पे ये होगा आपका आउटर एज एंड इधर ये होगा आपका इनर एज। तो कर्व वाले पोर्शन में रोड का जो क्रॉस सेक्शन होता है कुछ इस तरह का होता है। क्यों इस तरह का दिया जाता है इसको अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। बस आप इतना जान के रखिए, कर्व पोर्शन में कुछ इस तरह का क्रॉस सेक्शन शेप दिया जाता है, जिसको हम लोग Banking of Road कहते हैं। तो Banking of Road का सिंपल सा डेफिनेशन कैसा आएगा दोस्तों, Banking of Road का सिंपल सा डेफिनेशन यहाँ पे लिख लेते हैं। अगर कहीं पे पूछ लिया जाए what is Banking of Road, तो दोस्तों हम लोग लिख सकते हैं in the curve portion of any road the outer edge is raised with respect to the inner edge of the road, and this is known as banking of road. ठीक है, in the curved portion of any road the outer edge is raised with respect to the inner edge of the road, this is known as banking of road. Curve portion में रोड का जो आउटर एज है उसको रेज किया जाता है इनर एज के रिस्पेक्ट में, मतलब इनर एज के रिस्पेक्ट में आउटर एज को थोड़ा सा ऊपर रखा जाता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, Banking of Road. अब सवाल यह है दोस्तों, ऐसा क्यों किया जाता है कि आउटर एज को ऊपर क्यों रखा जाता है? तो यहाँ पे अगर इसका हम लोग आंसर लिखें तो कुछ इस तरह से होगा, this is done to provide, provide the necessary, necessary centripetal force to the vehicle for circular motion and to prevent, skidding, overturning of vehicle while turning. ठीक है, ऐसा क्यों किया जाता है दोस्तों? To provide the necessary centripetal force. Vehicle को नेसेसरी सेंट्रीपेटल फोर्स देने के लिए ऐसा किया जाता है। एंड जिससे क्या होता है, व्हीकल का जो स्किड होने का जो चांसेस है एंड जो ओवरटर्निंग होने का जो चांस है उसको प्रिवेंट किया जाता है, मतलब उसको कम कर दिया जाता है। ओके, अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो फिर टर्निंग लेते वक्त हमारा जो कार होगा या फिर कोई व्हीकल होगा, बस होगा, वो क्या होगा, स्किड कर जाएगा एंड ओवरटर्न भी हो सकता है, पलट भी सकता है। तो जनरली देखा जाता है जो एक्सीडेंट होते हैं ज़्यादा वो कर्व में ही होता है, टर्निंग में ही होते हैं। ओके, जिसके लिए कर्व में, ठीक है, जिसके लिए कर्व में एक स्पीड लिमिट सेट किया जाता है कि इससे ज़्यादा स्पीड में कार को ना चलाइए, नहीं तो कार हमारा स्किड हो जाएगा या फिर पलट जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा। ओके, तो ये था डेफिनेशन एंड ये था रीज़न क्यों Banking of Roads किया जाता है। तो इन दोनों को फटाफट से लिख लिए, तो आगे हम लोग बढ़ेंगे। ओके, चलो अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे हम लोग अभी तीन केसेस को देखेंगे, ठीक है, थ्री केसेस को, एंड वहां से हम लोग Banking of Roads के थ्री पैरामीटर्स को निकालेंगे। सबसे पहले तो एंगल ऑफ बैंकिंग निकालेंगे कि कितना एंगल में हमें रोड को रेज करना है, ठीक है, एंड, uh, उसके बाद हम लोग निकालेंगे मैक्सिमम स्पीड, देन उसके बाद मिनिमम स्पीड। ओके, तो ये तीनों केसेस में हम लोग क्या करेंगे, ये तीन पैरामीटर को निकालेंगे। ओके, चलो यहाँ पे भी एक डायग्राम ड्रॉ करना होगा। तो पहला कंडीशन क्या है दोस्तों, पहला कंडीशन है आपका फ्रिक्शनलेस कंडीशन। फ्रिक्शनलेस कंडीशन, सबसे पहले तो हम लोग क्या करेंगे, रोड को हम लोग फ्रिक्शनलेस मान लेंगे, ठीक है। रोड के बीच एंड व्हीकल के टायर्स के बीच कोई भी फ्रिक्शन नहीं होगा, ये हम लोग मान के क्या निकालेंगे, हम लोग इसको मान के angle of banking of road निकालेंगे, ठीक है। एंगल ऑफ बैंकिंग, जैसे कि यहाँ पे कुछ इस तरह से बैंकिंग किया जाता है, तो ये जो एंगल है इसको हम लोग क्या कहते हैं, एंगल ऑफ बैंकिंग। तो इस कंडीशन से हम लोग क्या निकालेंगे, एंगल ऑफ बैंकिंग थीटा निकालेंगे। चलो, तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक फिगर ड्रॉ कर लेता हूँ अभी। देखो, मान लेते हैं ये हमारा हॉरिजॉन्टल लाइन है, ओके, या फिर ये ग्राउंड सरफेस है, ग्राउंड लेवल है, ओके। यहाँ पे रोड को कुछ इस तरह से ड्रॉ बनाया गया है, ये टर्निंग वाला पोर्शन है, ओके, ये टर्निंग वाला पोर्शन है, एंड ये जो एंगल फॉर्म हो रहा है ये है थीटा, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एंगल ऑफ बैंकिंग। ओके, ये हो गया एंगल ऑफ बैंकिंग। एंड ये जो हाइट है दोस्तों, इनर एज के रिस्पेक्ट में, ये इनर एज है, ये आउटर एज है, इसके रिस्पेक्ट में ये जो हाइट है दोस्तों, इसको ई नाम दिया जाता है, जिसको Civil Engineering टर्म में सुपर एलिवेशन कहा जाता है, ठीक है, सुपर एलिवेशन। ओके, चलो यहाँ पे अब हम लोग एक कार ड्रॉ कर लेते हैं। ये कार का टायर हो गया एंड कुछ इस तरह से हमारा कार होगा। ओके, कुछ इस तरह से हमारा कार होगा। ओके, ये हो गया हमारा कार, ये टायर है। तो जो कार का वेट है दोस्तों वो बिल्कुल नीचे की तरफ एक्ट करेगा, एम जी। कार का वेट मान लेते हैं एम जी है। एंड क्योंकि ये सर्कुलर मोशन पे है, ये जो कार हमारा टर्न हो रहा है, टर्निंग में, टर्निंग में जो कार हमारा चल रहा है, टर्न हो रहा है, यहाँ पे मूव कर रहा है कार, तो इसमें दो फोर्सेस लगेगा, दो फोर्सेस लगेगा। एक तो है आपका सेंट्रीपेटल फोर्स, एक है आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। जो बाहर की तरफ होगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होगा एंड जो अंदर की तरफ होगा सेंट्रीपेटल फोर्स होगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पे अभी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहाँ से आएगा एंड सेंट्रीपेटल फोर्स कहाँ से आएगा, इसको थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। देखो क्योंकि ये कार हमारा टर्न हो रहा है, सर्कुलर मोशन पे चल रहा है, तो इसमें सेंट्रीपेटल फोर्स, सेंट्रीपेटल नहीं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा बाहर की तरफ। ओके, इसको हम लोग मान लेते हैं एफ। एफ का वैल्यू क्या है दोस्तों, M V square by R. ठीक है, दिख रहा है आपको? ठीक है, दिख रहा है। तो ये है आपका सेंट्रीपेटल फोर्स जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो कि बाहर की तरफ लग रहा है। ओके, एंड यहाँ पे, यहाँ पे बिल्कुल इस दिशा में, मतलब ये सरफेस से एकदम वर्टिकली जाएगा, सरफेस से एकदम ये परपेंडिकुलरली जाएगा। ठीक है, ये क्या होगा, नॉर्मल रिएक्शन। देखो ये कार चल रहा है रोड पे, तो ये कार आपका रोड पे एक फोर्स देगा, ठीक है, एंड रोड भी एक ऑपोजिट रिएक्शन देगा, जिसको हम लोग नॉर्मल रिएक्शन कहते हैं। जैसे हम लोग अभी ज़मीन पे खड़े हैं तो हमारा वेट की वजह से एक फोर्स हम लोग दे रहे हैं ज़मीन पे, एंड ज़मीन भी हमें एक फोर्स दे रहा है, बिल्कुल ऑपोजिट एंड सेम मैग्नीट्यूड का। तो ये आर दे रहा है, ठीक है ना। अब हम लोग क्या करने वाले हैं दोस्तों, ये जो दो फोर्स है, एक तो वेट की वजह से एक फोर्स आ रहा है एंड एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से आ रहा है, तो इन दो फोर्सेस को हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग इसको कंपोनेंट में डिवाइड कर देंगे, स्प्लिट कर देंगे कंपोनेंट में। कौन से कौन से एंगल में, एक तो आर के अलोंग, बिल्कुल इस अलोंग आ जाएगा, एंड एक ये रोड के सरफेस के पैरेलल। ओके, चलो इसको मैं ब्लैक में लिखता हूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये हमारा कंपोनेंट ऑफ फोर्स आ गया इसके लिए। एंड इसके लिए कैसा आएगा दोस्तों, इसके लिए भी कुछ इस तरह से आएगा, एक फोर्स रोड के पैरेलल लेंगे एंड एक एकदम आर के अलोंग लेंगे। ओके, अगर ये एंगल हमारा थीटा है तो हम लोग प्रूव कर सकते हैं ये एंगल भी थीटा होगा एंड ये एंगल भी थीटा होगा। ठीक है, ये जियोमेट्री का चीज़ है, तो हम लोग इसको सीख के रखे हैं क्लास नाइन पे या फिर टेन पे। तो ये एंगल भी थीटा होगा, ये एंगल भी थीटा होगा। अब हम लोग कंपोनेंट में कैसे स्प्लिट करेंगे, देखो इसका जो ये वाला कंपोनेंट होगा क्या होगा, क्योंकि ये कॉस है, एंगल हमारा इसके साथ जुड़ा है, तो ये होगा आपका M G cos theta, and M G का ये वाला कंपोनेंट क्या होगा, M G sine theta. Okay, and देखो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का ये वाला कंपोनेंट क्या होगा दोस्तों, ये वाला कंपोनेंट होगा आपका M V square by R, angle ये है तो ये आपका साइन में आ जाएगा क्योंकि एंगल इसके साथ जुड़ा हुआ है, तो ये होगा आपका M V square by R cos theta. Okay, चलो अब हम लोगों ने कंपोनेंट पे इसको डिवाइड कर दिया है क्योंकि फ्रिक्शन लेस है, फ्रिक्शन लेस कंडीशन है, तो टायर एंड रोड के बीच कोई भी फ्रिक्शन अभी हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये आइडियल कंडीशन है तो यहाँ पे हम लोग फ्रिक्शन को कंसीडर नहीं करेंगे। चलो अब देखो, अब क्या है दोस्तों, ये जो रिएक्शन है ये रिएक्शन ऊपर की तरफ लग रहा है एंड यहाँ पे दो कंपोनेंट फोर्स है, ये दोनों फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है, तो ये एक दूसरे को क्या करेगा, रेजिस्ट कर देगा, क्योंकि हम लोग equilibrium and ideal condition consider कर रहे हैं, तो ये दोनों फोर्स एक दूसरे को क्या कर देगा, रेजिस्ट कर देगा, मतलब ये दोनों फोर्स इक्वल हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं R is equal to M V square by R sine theta plus M G cos theta. Okay, and यहाँ पे देखो, यहाँ पे रोड के रोड सरफेस के पैरेलल एक तरफ ये लग रहा है एंड एक तरफ ये लग रहा है, एंड ये दोनों फोर्स भी इक्वल होगा क्योंकि हम लोग आइडियल एंड इक्विलिब्रियम कंडीशन को कंसीडर कर रहे हैं, तो ये दोनों इक्वल रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे M G sine theta is equal to M V square by R cos theta. Okay, तो अब हम लोग क्या कर सकते हैं, ये वाला जो इक्वेशन हमें मिला है यहाँ से हम लोग नॉर्मल रिएक्शन को कैलकुलेट कर सकते हैं, नॉर्मल रिएक्शन। ओके, एंड यहाँ से ये दो नंबर इक्वेशन से हम लोग क्या करेंगे, दो नंबर इक्वेशन से हम लोग एंगल ऑफ बैंकिंग निकालेंगे। एंगल ऑफ बैंकिंग मतलब थीटा का वैल्यू निकालेंगे। तो थीटा का वैल्यू निकालने के लिए क्या कर सकते हैं हम लोग, इधर हम लोग इधर हम लोग एम जी रख रहे रख रहे हैं इसको इधर बिल्कुल इस तरह से sine theta and cos theta को इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा कॉस थीटा एंड इधर M V square by R. Okay, sine theta by cos theta क्या हो जाता है दोस्तों, टेन थीटा, एंड ये दोनों पार्ट इधर ले आओ तो ये हो जाएगा M V square by M G R. ठीक है, तो एम एम क्या होगा, वेनिश हो जाएगा, तो हमारे पास रहेगा सिर्फ V square by R G, R G. तो यहाँ पे हमें मिल गया है tan theta is equal to V square by R G. Okay, इसको अगर हम लोग यहाँ से थीटा निकालेंगे तो हमें क्या मिलेगा दोस्तों, थीटा is equal to tan को अगर इधर ले आते हैं तो टेन इनवर्स हो जाता है, tan inverse V square by R G. तो ये वाला फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है, ये है एंगल ऑफ बैंकिंग का फॉर्मूला। ओके, इस फॉर्मूला को आप नोट डाउन करिए, ठीक है। ये पूरा डेरिवेशन आप सिर्फ समझिए, आपके सिलेबस में डेरिवेशन तो है नहीं, लेकिन ये फॉर्मूला आपको याद रखना होगा क्योंकि इससे न्यूमेरिकल पूछा जाएगा, डेफिनेटली पूछा जाएगा। ओके, तो इस फॉर्मूला को याद रखिए। ये किसका फॉर्मूला है, angle of banking of road. Okay, for ideal condition, for ideal condition. Okay, चलो तो इसके बाद हम लोग सेकंड कंडीशन को भी देख लेते हैं, जहां से हम लोग मैक्सिमम स्पीड निकालेंगे, वी मैक्स निकालेंगे, maximum speed of the vehicle.
सेकंड कंडीशन से हम लोग मैक्सिमम स्पीड निकालेंगे, maximum speed of the vehicle while turning. जब कोई टर्निंग पे कोई व्हीकल चलेगा, ठीक है, टर्न लेगा, तो उसका मैक्सिमम स्पीड क्या रहना चाहिए जिससे कि वो पलट ना जाए या फिर स्किड ना हो, ठीक है, स्किड ना हो या फिर वो पलट ना जाए, तो वो कौन सा स्पीड है, कौन सा स्पीड है, कितना होगा इसका मैक्सिमम वैल्यू, वो हम लोग निकालेंगे अभी। देखो दोस्तों, कार रेसिंग तो आपने देखा होगा, कार रेसिंग में क्या होता है, जब जो फार्मूला वन कार रेसिंग होता है, फार्मूला वन जो कार होता है ना, वो जब टर्निंग लेते हैं दोस्तों, ज़्यादातर देखिएगा कि टर्निंग लेते वक्त वो फिसल जाता है, बाहर की तरफ चला जाता है, उसको हम लोग स्किडिंग कहते हैं। एंड कहीं कहीं तो पलट जाता है, तो उसको हम लोग ओवर टर्निंग कहते हैं। ओके, तो जब हमारा कार, जब हमारा व्हीकल मैक्सिमम स्पीड में रहेगा, ठीक है, मैक्सिमम स्पीड में रहेगा, तो स्किड होने का चांस किधर रहता है, वो बाहर की तरफ फिसलेगा ना, बाहर की तरफ फिसलेगा। तो हम लोग मानते हैं कि ये जो व्हीकल हमारे पास है, इसका जो स्पीड है वो मैक्सिमम स्पीड में चल रहा है, ठीक है, मैक्सिमम स्पीड में चल रहा है। एंड इस टाइम पे व्हीकल हमारा मूव होने का टेंडेंसी किधर है, स्किड होने का टेंडेंसी किधर है, स्किड हमारा इधर को होगा, ठीक है, स्किड किधर होगा, बाहर की डायरेक्शन पे होगा। तो फ्रिक्शन हमारा किस तरफ काम करेगा, किस दिशा में काम करेगा फ्रिक्शन? फ्रिक्शन ऑलवेज मूवमेंट के ऑपोजिट दिशा में काम करता है। तो फ्रिक्शन जो कि टायर एंड रोड के बीच है, जो कि टायर एंड रोड के बीच है, वो किधर काम करेगा, ऑपोजिट दिशा में, स्किड के ऑपोजिट दिशा में। मतलब यहाँ पे आ गया हमारा म्यू आर। म्यू क्या है दोस्तों, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, ठीक है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। फ्रिक्शन को हम लोग नेक्स्ट यूनिट में पढ़ने वाले हैं, तो फिलहाल अभी यहाँ पे म्यू को याद रखिएगा, ये है coefficient of friction. Okay, and R तो आपको पता है नॉर्मल रिएक्शन, ओके, आर का वैल्यू भी हमें पता है, ये दोनों को जो अगर हम लोग प्लस कर देते हैं तो आर का वैल्यू हमें मिल जाता है। तो देखो अभी अगर हम लोग इस कंडीशन को एनालाइज करेंगे तो क्या होगा, रोड के, रोड सरफेस के अलोंग एनालाइज कीजिए, इस तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है, ये वाला फोर्स, एंड इस तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है, ये वाला फोर्स प्लस ये वाला फोर्स। तो यहाँ पे हम लोग एनालाइज करते हैं, देखो M V square by R, ये होगा cos theta is equal to होगा इधर M G sine theta plus mu R. R का वैल्यू हम लोगों ने निकाले हैं, आर का वैल्यू क्या है, तो आर का वैल्यू हम लोग बाकी लगा देंगे यहाँ पे, आर का वैल्यू प्लस म्यू आर का वैल्यू है हमारे पास आपका M G cos theta plus M V square by R sine theta, ठीक है। नेक्स्ट लाइन पे हम लोग क्या करने वाले हैं, इधर बिल्कुल ये, यही रहेगा R cos theta M V square by R cos theta, तो इधर रहेगा M G sine theta plus इस म्यू को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो mu M G cos theta plus mu M V square by R sine theta. Okay, अब देखो यहाँ पे M V square by R इधर भी है, M V square by R इधर भी है, तो इस पार्ट को हम लोग इधर ले आएंगे, तो हमारे पास क्या रहेगा, M V square by R cos theta minus mu M V square by R आपका होता है साइन थीटा, एंड इधर को रहेगा सिर्फ M G sine theta plus mu M G cos theta. तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, अभी हम लोग कॉमन लेंगे। देखो यहाँ से इस दो टर्म से M V square by R common जा रहा है एंड यहाँ पे एम जी कॉमन जा रहा है, तो यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं M V square by R and रहेगा cos theta minus mu sine theta, and इधर को क्या रहेगा, एम जी अगर कॉमन कॉमन लेते हैं तो हमारे पास रहेगा sine theta plus mu cos theta. Okay, देखो अब हमें निकालना होगा वी मैक्स, मतलब मैक्सिमम स्पीड। तो ये जो वी है इसका वैल्यू हमें निकालना है इस पूरे इक्वेशन से। तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, ये देखो अब वी स्क्वायर को छोड़ के, दिख रहा है नीचे शायद दिखेगा, चलो वी स्क्वायर को छोड़ के बाकी पार्ट को हम लोग इधर ले जाएंगे। तो सबसे पहले देखो, पहले तो ये वाला पार्ट हम लोग लिख लेते हैं, इधर रहेगा M G sine theta plus mu cos theta and नीचे आएगा आपका आ, क्या आएगा, एम आएगा एंड आर जो है आर आपका ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा एंड यहाँ पे ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट यहाँ पे नीचे आ जाएगा, cos theta minus mu sine theta. Okay, तो इस लाइन में हम लोग क्या कर सकते हैं, इस लाइन में हम लोग इस एम को इस एम को वैनिश कर सकते हैं। तो हमारे पास अल्टीमेटली क्या रहेगा दोस्तों, अल्टीमेटली क्या रहेगा हमारे पास, हमारे पास रहेगा v square, v square is equal to क्या रहेगा हमारे पास, देखो R and G, R G यहाँ से sine theta plus mu cos theta and नीचे रहेगा सिर्फ cos theta minus mu sine theta. Okay, ठीक है ना, वी स्क्वायर is equal इतना रहेगा। अभी वी स्क्वायर से आप वी मैक्स निकालिए, तो स्क्वायर इधर हटा तो इधर रूट लग गया, बस ये हो गया हमारा फॉर्मूला वी मैक्स निकालने का। इसको भी याद रखिएगा, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। अगर वी मैक्स निकालने के लिए पूछा जाता है मैक्सिमम स्पीड, ठीक है, maximum speed of the vehicle for safe turning, for safe turning, तो इसको हम लोग इस तरह से निकालेंगे, ठीक है ना। चलो अब तीसरा कंडीशन भी हम लोग कंसिडर कर लेते हैं मिनिमम स्पीड निकालने का। ये पूरा आप लिख लीजिए फटाफट से, वीडियो को पॉज करके भी लिख सकते हैं, कोई बात नहीं। चलो अभी हम लोग क्या करेंगे, वी मिनिमम निकालेंगे, मतलब मिनिमम स्पीड निकालेंगे। जब हमारा कार या फिर व्हीकल टर्निंग लेगा तब मिनिमम स्पीड क्या रहना चाहिए, ठीक है, अगर उससे कम रहता है तो फिर क्या होता है, इसको हम लोग अभी समझ लेते हैं, ठीक है। तो अभी एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, मौत का कुआं, ठीक है, मौत का कुआं, डेथ वेल, ओके। तो मौत का कुआं जो खेल होता है दोस्तों, वहाँ पे क्या किया जाता है, एक आ, इस तरह का स्ट्रक्चर बनाया जाता है, ठीक है, स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर बनाया जाता है, ठीक है, बिल्कुल इस तरह का, ये सर्कुलर कोन आकार में, ओके, कोन आकार में। तो यहाँ पे जो कार होता है एंड बाइक होता है, ये यहाँ पे इसके ऊपर ऐसे ऐसे घूमता है, ठीक है, ऐसे ऐसे घूमता है। तो अगर हम लोग मान लेते हैं ये हमारा एक टर्निंग है, ठीक है, क्योंकि पूरा देखो, पूरा जो मौत का कुआं होता है वो एक टर्निंग ही होता है, वहाँ पे घूमना घूमना मतलब सर्कुलर मोशन पे, तो वहाँ पे सिर्फ टर्निंग ही टर्निंग है, तो टर्निंग ही टर्निंग है, तो यहाँ पे हम लोग इसको एंगल ऑफ बैंकिंग तो मान सकते हैं ना। देखो ये हमारा एंगल ऑफ बैंकिंग, ये है आउटर एज एंड ये है इनर एज, तो इनर एज के रिस्पेक्ट में आउटर एज को ऊपर रखा जाता है एंड ये जो एंगल बनता है ये है एंगल ऑफ बैंकिंग, ठीक है। तो इस केस में ये जो कार हमारा घूम रहा है, ठीक है, ये जो कार या फिर बाइक हमारा घूम रहा है, तो बाइक एंड कार के लिए मिनिमम क्या स्पीड होना चाहिए जिससे कि ये कार या फिर बाइक ना गिरे नीचे, ठीक है। अगर ये कार या फिर बाइक इस बीच में, ठीक है, इस पूरे वॉल के किसी भी पॉइंट पे अगर रोक देता है, एकदम स्टॉप हो जाता है, तो फिर क्या होगा, ये नीचे गिर जाएगा, नीचे गिर जाएगा ना, हमारा जो कार होगा या फिर बाइक होगा वो नीचे गिर जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे एक मिनिमम स्पीड सेट किया जाता है कि इसके नीचे हम लोग कार को नहीं चला सकते, अगर नीचे चलाएंगे तो फिर हमारा जो कार होगा वो धीरे धीरे नीचे की तरफ आ जा, आ, आ जाएगा, ठीक है, नीचे की तरफ उतर जाएगा। लेकिन अगर हमें सेम हाइट पे रहना है, ग्राउंड से सेम हाइट पे रहना है, तो एक मिनिमम वेलोसिटी को हमें मेंटेन करके रखना होगा, अगर नहीं तो फिर गिर जाएगा, ठीक है ना। तो इसी मिनिमम वेलोसिटी को हम लोग कैसे निकालेंगे, ठीक है ना, इसी मिनिमम वेलोसिटी को हम लोग कैसे निकालेंगे देख लेते हैं अभी। तो यहाँ पे लिखते हैं third condition, V minimum, minimum speed. तो देखो दोस्तों, अब ये हमारा एंगल ऑफ बैंकिंग है, ये हमारा आउटर एज, इनर एज, तो यहाँ पे कार रहता है। तो रोड में जनरली हम लोग टर्निंग पे कार को रोक सकते हैं, रोक के रख सकते हैं ना, जैसे मौत के कुएं में होता है, हम लोग कार को बाइक को नहीं रोक सकते, क्योंकि वहाँ पे एंगल ऑफ जो बैंकिंग होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, एंगल ऑफ बैंकिंग बहुत ही ज़्यादा होता है। लेकिन रोड में उतना ज़्यादा एंगल ऑफ बैंकिंग तो दिया नहीं जाता, जिसके लिए हम लोग यहाँ पे इसको रोक के रख सकते हैं। लेकिन देखो, लेकिन बाई चांस रोड पे फिसलन वाली कोई चीज़ रखा गया हो, मतलब कीचड़ है या फिर मोबिल डाल दिया गया हो, पेट्रोल, अब सॉरी कोई भी ऑयल डाल, डाल दिया गया हो, लुब्रिकेंट ऑयल, ओके, अगर मोबिल ही डाल देते हैं तो फिर इस कंडीशन में अगर हम लोग कार को रोकते हैं, ठीक है, कार को रोकते हैं तो कार हमारा नीचे की तरफ फिसल जाएगा, ठीक है, कार नीचे की तरफ फिसलेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी फ्रिक्शन नहीं है, यहाँ पे कोई भी फ्रिक्शन नहीं है। अगर मोबिल ना होता, ठीक है, मोबिल ना होता तो यहाँ पे फ्रिक्शन जो है, फ्रिक्शन की वजह से कार हमारा ऐसे ही खड़ा रहता। लेकिन, लेकिन अगर यहाँ पे फ्रिक्शन नहीं होगा तो फिर कार तो हमारा नीचे आएगा ना, ठीक है। यहाँ पे इसीलिए मिनिमम स्पीड का एक कंसेप्ट आता है कि टर्निंग में मिनिमम स्पीड क्या होना चाहिए सेफ टर्निंग के लिए, ठीक है। तो उसको कैसे निकालेंगे देखो, अभी देखो मिनिमम स्पीड निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, ये जो फ्रिक्शन है इसे देखना होगा, ये फ्रिक्शन किस तरफ काम करेगा, किस तरफ काम करेगा। जब हमारा व्हीकल मिनिमम स्पीड में रहेगा तब ये जो व्हीकल है, व्हीकल, ये जो व्हीकल है वो किस तरफ फिसलेगा बोलो, बाहर की तरफ या फिर अंदर की तरफ। जब वेलोसिटी, सॉरी, जब कार का स्पीड हमारा कम रहेगा तब ये कार किधर फिसलेगा, बाहर की तरफ या फिर भीतर की तरफ, ऑफकोर्स भीतर की तरफ, ठीक है। जैसे मौत के कुएं में होता है, बिल्कुल मैंने मौत का कुआं का एग्जाम्पल इसीलिए दिया था, ठीक है। ये भीतर की तरफ फिसलेगा तो मूवमेंट किधर हो रहा है, मूवमेंट का दिशा इधर है, ठीक है, ये स्किड अब इधर नहीं रहेगा, स्किड अब इधर हो जाएगा, ठीक है, इधर स्किड करने लगेगा। तो फ्रिक्शन जो है दोस्तों, फ्रिक्शन हमारा किस तरफ लगेगा, बाहर की तरफ लगेगा। फ्रिक्शन हमारा यहाँ पे लगेगा बाहर की तरफ। ओके, तो इसी केस को हम लोग यहाँ पे कंसिडर करने वाले हैं। देखो अब सरफेस के पैरेलल, रोड सरफेस के पैरेलल कौन सा कौन सा फोर्स लग रहा है, ये वाला फोर्स इधर को लग रहा है एंड ये दो फोर्स इधर को लग रहा है। तो ये दोनों फोर्सेस को अगर हम लोग इक्वल कर देते हैं तो हमें क्या मिलता है, M G sine theta. Okay, चलो पहले हम लोग एम वी वाला पार्ट को इधर लिखते हैं तो ज़्यादा ईजी रहेगा। M V square by R cos theta plus mu R is equal to M G sine theta. ठीक है, आर का वैल्यू हमें पता है, M V square by R, okay, cos theta plus mu R का वैल्यू क्या है दोस्तों, ये वाला है M G, M G cos theta plus mu M V square by R sine theta is equal to क्या होगा, M G sine theta. Okay, तो एम वी आर पार्ट को इधर रखते हैं, एम वी आर वाला पार्ट को इधर रखते हैं, cos, cos theta plus mu M V square by R sine theta is equal to इधर रहेगा एम जी साइन थीटा पहले से ही था, एंड इस पार्ट को हम लोग उधर ले जाते हैं तो ये हो जाएगा mu M G cos theta. Okay, यहाँ से M V square by R common लेते हैं, यहाँ से एम जी कॉमन लेते हैं, तो हमारे पास रहेगा M V square by R and ये हो जाएगा cos theta plus mu sine theta is equal to M G अगर कॉमन लेते हैं तो रह जाएगा sine theta minus mu cos theta. Okay, यहाँ से आपको वी स्क्वायर का वैल्यू निकालना है एंड उसके बाद वी का वैल्यू निकालना है। तो वी स्क्वायर, वी मिनिमम का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा दोस्तों, रूट ओवर, ओके, यहाँ पे मैं एक टर्म को स्किप कर रहा हूँ। ओके, वी मिनिमम क्या होगा, देखो एम एम तो वेनिश हो जाएगा तो रहेगा R G sine theta minus mu cos theta by क्या रहेगा, cos theta plus mu sine theta. Okay, ये है हमारा मिनिमम वेलोसिटी का, सॉरी मिनिमम स्पीड का फॉर्मूला। ओके, एंड इसी फॉर्मूला के सहारे मौत के कुएं में जो, अ, स्पीड लिमिट किया जाता है, मिनिमम स्पीड, इसी फॉर्मूला के सहारे निकाला जाता है। एंड यहाँ पे जो वैल्यू निकलेगा उस स्पीड के नीचे कोई भी कार या फिर कोई भी बाइक नहीं चला सकता, अगर चलाता है तो फिर वो नीचे गिर जाएगा, धीरे धीरे नीचे गिर जाएगा, ठीक है ना। तो इसी मिनिमम स्पीड को वहाँ पे मेंटेन करके रखना होता है। तो दोस्तों Banking of Roads का कंसेप्ट यही तक था। तीन फॉर्मूला हम लोगों ने डिराइव किए हैं, इन्हीं तीन फॉर्मूला का हम लोग न्यूमेरिकल भी करने वाले हैं, ठीक है। ओके, तो न्यूमेरिकल में इसी तीन फॉर्मूले से सवाल पूछा जाएगा। इधर आपका एंगल ऑफ बैंकिंग पूछा जाएगा, या फिर रेडियस निकालने के लिए बोला जाएगा, या फिर स्पीड निकालने के लिए बोला जाएगा, ठीक है। तो इन्हीं तीन फॉर्मूला के सहारे हम लोग निकाल सकते हैं। ओके, तो तीन, तीनों फॉर्मूला याद रखिएगा।
हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Bending of Cyclist, Cyclist और बाइक राइडर, ठीक है। अब देखो, जो लोग साइकिल चलाते होंगे वो लोग यहाँ पे साइक्लिस्ट का कंसेप्ट समझिएगा, जिसके पास बाइक है वो लोग बाइक का कंसेप्ट समझिएगा। कंसेप्ट एक ही है, ठीक है। बस एक, अब जब इमेजिन कीजिएगा तब साइकिल वाले साइकिल को लेके इमेजिन कीजिएगा, बाइक वाले बाइक को लेके इमेजिन कीजिएगा। तो दोस्तों बाइक रेसिंग या फिर साइकिल रेसिंग आप लोगों ने देखा ही होगा, जब रेसिंग में साइकिल, साइकिल वाला या फिर बाइक वाला टर्निंग लेता है तो वो अंदर की तरफ बेंड हो जाता है, ठीक है, अंदर की तरफ बेंड हो जाता है, थोड़ा सा एंगल पे बेंड हो जाता है। जैसे कि मैं अभी साइकिल चला रहा हूँ, ठीक है, तो मैं इस तरफ मुड़ूंगा, इस तरफ टान लूँगा, तो मैं क्या करूँगा कि इस तरफ थोड़ा सा बेंड हो जाऊँगा। जब इस तरफ लेना है तो इस तरफ बेंड हो जाऊँगा। तो ऐसा बेंड क्यों होते हैं, बेंड होने का रीज़न क्या है, अगर बेंड ना हो तो क्या होगा? देखो अभी इसी कंसेप्ट को हम लोग यहाँ पे समझने वाले हैं। ओके, चलो मान लेते हैं यहाँ पे हमारा एक टर्निंग है, ठीक है, ये हमारा एक टर्निंग है, बिल्कुल इस तरह से टर्निंग आ रहा है, तो यहाँ पे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। ओके, ये हमारा रोड है, चलो ये हो गया हमारा रोड, एंड इसके परपेंडिकुलर हम लोग ड्रॉ करेंगे, एक बिल्कुल वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे। एंड यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं ये हमारा साइकिल का टायर है, बाइक वाले बाइक का टायर समझिएगा, ठीक है, हमारे पास तो साइकिल है तो हम लोग साइकिल समझते हैं। देखो ये बाईसाइकिल का टायर है एंड थोड़ी ऊपर ये रहेगा इसका हैंडल, ओके, जिसको पकड़ के हम लोग चलाएंगे। तो यहाँ पे हम लोग रहेंगे, ये हम हो गए, एंड, uh, चलो कुछ इस तरह से, ओके, ठीक है ना, यहाँ पे नीचे पेडल मारेंगे, ओके, ठीक है ना। तो साइकिल वाले तो हेलमेट नहीं पहनते, तो यहाँ पे हेलमेट मैं ड्रॉ नहीं करूँगा, ओके, ठीक है। ये हमारा हो गया साइकिलिस्ट। चलो अब ये साइकिल वाला जब टर्निंग लेगा तो कुछ इस तरह से बेंड हो जाएगा, क्योंकि टर्निंग हमारा इधर इधर को है तो इधर की तरफ बेंडिंग हो जाएगा। एंड मान लेते हैं जो एंगल वर्टिकल लाइन के साथ ये फॉर्म कर रहा है ये है आपका थीटा, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं एंगल ऑफ बेंडिंग, ठीक है, angle of bending of cyclist. तो इसको यहाँ पे लिख लेते हैं angle of bending of cyclist, angle of bending of cyclist, ठीक है, ये हो गया angle of bending of cyclist. तो देखो अब यहाँ पे हम लोग फोर्सेस को एनालाइज करेंगे, फोर्सेस को क्या-क्या लग रहा है एंड किस तरफ किस तरफ लग रहा है। देखो ये जो साइकिलिस्ट है, ये जो बंदा है साइकिल चला रहा है, इसका भी कोई वजन होगा, वो नीचे की तरफ एक्ट करेगा, ये हो गया इसका वजन एम जी। एंड क्योंकि सर्कुलर मोशन पे है तो एक आउटर दिशा में बाहर की तरफ एक फोर्स लगेगा, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जिसका वैल्यू है M V square by R, okay, जिसका वैल्यू है M V square by R, okay. And normal reaction कैसा होगा दोस्तों, नॉर्मल रिएक्शन, नॉर्मल रिएक्शन कैसा होगा, बिल्कुल ये साइकिल वाला रोड पे किस एंगल पे फोर्स दे रहा है, इस एंगल पे फोर्स दे रहा है, तो रोड भी क्या करेगा, इसी एंगल पे फोर्स देगा, लेकिन ऑपोजिट दिशा में। ये हो गया आपका रिएक्शन, ठीक है। ये रिएक्शन कौन दे रहा है, ये रिएक्शन रोड दे रहा है। आप तो ये दे रहे हैं ना, ये फोर्स आप दे रहे हैं रोड पे, लेकिन रोड ये वाला रिएक्शन दे रहा है आपको। ओके, चलो अब हमारे पास तीन फोर्सेस तो हो गया, तीन फोर्सेस तो हो गया ना। लेकिन सर्कुलर मोशन पे चलने के लिए, सर्कुलर मोशन पे चलने के लिए एक नेसेसरी फोर्स होता है, वो क्या है, सेंट्रीपेटल फोर्स। हम लोगों ने इसको डिस्कस किए हैं प्रीवियस क्लास में, ठीक है। सर्कुलर मोशन पे बॉडी को मूव कराने के लिए जो रिक्वायर्ड फोर्स होता है उसी को हम लोग सेंट्रीपेटल फोर्स कहते हैं। तो यहाँ पे सेंट्रीपेटल फोर्स चाहिए हमें, सेंट्रीपेटल फोर्स चाहिए, तो सेंट्रीपेटल फोर्स कहाँ से आता है इसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। देखो ये जो रिएक्शन है, अभी देखो ये जो रिएक्शन है इसको हम लोग वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट पे स्प्लिट कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। ये रिएक्शन एक इधर को जाएगा, एक इधर को जाएगा, ठीक है। ये रिएक्शन का दो कंपोनेंट है, vertical, vertical and horizontal component. तो एंगल कौन सा है, ये थीटा एंगल है, तो ये भी एंगल थीटा ही होगा। तो ये वाला कंपोनेंट क्या होगा दोस्तों, क्योंकि थीटा इसके साथ है तो ये होगा आर कॉस थीटा एंड ये होगा आपका आर साइन थीटा, ओके, ठीक है ना। ये होगा आर कॉस थीटा, ये होगा आर साइन थीटा। अभी देखो एम जी किसको रिड्यूस करेगा, आर कॉस को, ये दोनों इक्वल होगा, ठीक है। इक्विलिब्रियम कंडीशन पे अगर हमारा जो Cyclist है वो सेफ कंडीशन पे टर्निंग ले रहा है तो ये दोनों फोर्स इक्वल होना चाहिए एंड ये दोनों फोर्स इक्वल होना चाहिए, तभी तो वो क्या करेगा, तभी तो वो सेफली टर्न कर सकेगा। अगर मान लेते हैं आपका ये वाला रो, ये वाला फोर्स ज़्यादा है, ठीक है, ये वाला फोर्स ज़्यादा है, तो साइकिल का जो वजन होगा वो घट जाएगा, मतलब साइकिल को कंट्रोल करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। अभी देखो यहाँ पे अभी ये वाला फोर्स अगर ज़्यादा होता है तो साइकिल वाला इधर गिर जाएगा, अगर ये वाला फोर्स ज़्यादा होता है तो साइकिल वाला उधर गिर जाएगा, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम कंडीशन पे एंड सेफ टर्निंग पे ये दोनों फोर्स इक्वल रहेगा एंड ये दोनों फोर्स इक्वल रहेगा। तो हमें क्या चाहिए दोस्तों, हमें चाहिए यहाँ पे आपका थीटा या फिर वी, तो ये दोनों निकालना होगा हमें। तो इसके लिए जो इक्वेशन है दोस्तों, इसके लिए बहुत ही सिंपल सा इक्वेशन है। ये दो फोर्सेस को हम लोग R sine theta is equal to होगा M V square by R, ठीक है। ये आर एंड ये आर में कंफ्यूज मत होइएगा, ये आर है आपका नॉर्मल रिएक्शन एंड ये आर है radius of curve. Capital R है आपका normal reaction and small R है आपका सर्कल का रेडियस, ओके। तो इसको हम लोग एक, एक नंबर इक्वेशन मानते हैं। एंड दूसरा इक्वेशन क्या होगा दोस्तों, आर कॉस, ये कैपिटल आर होगा, इसको बढ़िया से लिखते हैं, cos theta is equal to M G, इसको दो नंबर इक्वेशन मान लेते हैं, ठीक है। एंड अभी क्या करेंगे, बाय डिवाइडिंग Equation two by equation one, ठीक है। इक्वेशन नंबर दो को हम लोग, सॉरी इक्वेशन नंबर वन को हम लोग इक्वेशन नंबर दो से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो R sine theta by R cos theta and इधर को मिलेगा M V square by R and नीचे उसके नीचे क्या होगा एम जी, ठीक है। तो देखो साइन थीटा कॉस थीटा मिलके टेन थीटा हो जाएगा एंड ये आर ये आर वेरिस हो जाएगा, तो हमारे पास रहेगा टेन थीटा एंड इधर एम एम कट जाएगा, हमारे पास रहेगा V square by R G, ठीक है। यहाँ से अगर हम लोग एंगल ऑफ Bending निकालेंगे तो क्या निकलेगा, देखो ये निकलेगा tan inverse V square by R G, बिल्कुल जैसे पहले निकला था, ठीक है, ओके, बिल्कुल जैसे पहले निकला था। Theta angle of bending of cyclist and यही है एंगल ऑफ क्या, Banking of Roads, ओके। कुछ इसी तरह से हम लोग निकालेंगे, ठीक है ना दोस्तों। चलो इस कंसेप्ट को याद रखिएगा। अभी हम लोग क्या करेंगे, जितने भी फॉर्मूला हम लोगों ने आज सीखे हैं एक एक करके न्यूमेरिकल कर लेते हैं, तो फिर हमारा जो चैप्टर है फोर्स एंड मोशन ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। फोर्स एंड मोशन कंप्लीट हो जाएगा तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग वर्क, पावर एंड एनर्जी को स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे हम लोग वर्क को पढ़ेंगे, उसके बाद पावर को, एनर्जी को एंड उसी के साथ फ्रिक्शन को भी पढ़ने वाले हैं उसी चैप्टर में, ठीक है। तो इस फॉर्मूला को याद रखिएगा। अभी देखो यहाँ पे ये जो एंगल ऑफ Bending है दोस्तों, ठीक है, एंगल ऑफ Bending जो है वो किसके किस ऊपर डिपेंड करेगा, वी के ऊपर, वेलोसिटी ऑफ द साइकिल और बाइक। बाइक जितना तेज में जाएगा, जितना स्पीड के साथ जाएगा, उसको उतना ही ज़्यादा Bending होना पड़ेगा, किसके लिए, टर्निंग के लिए, ओके। एंड इस आर पे भी डिपेंड करेगा, ठीक है ना, इस आर पे भी डिपेंड करेगा। देखो आर का वैल्यू जितना ज़्यादा होगा हमारा जो एंगल ऑफ Bending है वो उतना कम होगा, ठीक है। आर का वैल्यू जितना ज़्यादा होगा एंगल ऑफ Bending उतना ही कम होगा। मतलब एक, एक ऐसा टर्निंग है जो कि बहुत दूर से घूम रहा है तो उसके लिए हमें ज़्यादा बेंड नहीं होना पड़ेगा, लेकिन अगर अचानक से घूम जाए तो उसके लिए ज़्यादा Bending होना पड़ेगा। तो आर के ऊपर डिपेंड करता है, वी के ऊपर डिपेंड करता है, ओके। ये angle of bending of cyclist और बाइक राइडर, ठीक है ना दोस्तों। चलो अब मैं क्या करता हूँ, एक क्वेश्चन यहाँ पे लिख लेता हूँ, देन उसके बाद हम लोग सोल्यूशन करेंगे। क्वेश्चन रहेगा आपका Banking of Roads से, ठीक है ना। फटाफट से pen and copy and calculator ready रखिए, यहाँ पे हम लोग एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम करने वाले हैं। चलो तो दोस्तों इस सवाल में क्या पूछा गया है, a curve of radius 50 metre with a banking angle of 15 degree, what will be the ideal और critical velocity for a car on this curve using banking road formula, ठीक है। तो एक कर्व है दोस्तों, कर्व कितने रेडियस का है, 50 मीटर रेडियस का है, ठीक है। एंड बैंकिंग एंगल कितना है, 15 डिग्री का है। तो चलो यहाँ पे हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारा मान लेते हैं ये है आपका 15 डिग्री एंगल ऑफ बैंकिंग, ठीक है। एंड जो रेडियस है, मतलब जो स्मॉल आर का वैल्यू है, स्मॉल आर का गिवन में क्या है दोस्तों, स्मॉल आर का वैल्यू क्या है, 50 मीटर है, ठीक है। एंड थीटा क्या है, 15 डिग्री है। ओके, एंड क्या दिया गया है, अभी हमें निकालना है v का वैल्यू, v कितना रहेगा। तो दोस्तों हमें फॉर्मूला पता है, बैंकिंग रोड फॉर्मूला, थीटा क्या होता था, tan inverse v square by R G, या फिर आप ये फॉर्मूला भी लिख सकते हैं tan theta is equal to V square by R G. चलो हम लोग इसी फॉर्मूला को लेते हैं, ये दोनों फॉर्मूला एक ही है। देखो अगर थीटा को हम लोग यहाँ रख के टेन को इधर ले जाते हैं तो ये हमें मिल जाएगा, तो हम लोग इसी फॉर्म को ले रहे हैं, ठीक है, इसी फॉर्म को हम लोग ले रहे हैं। ओके चलो, क्योंकि थीटा का वैल्यू तो हमें दिया गया है ना, तो अभी क्या करेंगे, अभी हम लोग टेन थीटा एंड हमें निकालना है किसका वैल्यू दोस्तों, v का वैल्यू। तो v स्क्वायर को इधर रखेंगे एंड इसके साथ आर जी को हम लोग इधर ले आएंगे, तो हम लोग अल्टीमेटली लिख सकते हैं v is equal to R G tan theta. तो रूट ओवर के अंदर क्या रहेगा, आर रहेगा 50 मीटर एंड जी, जी का वैल्यू क्या होता है दोस्तों, जी, जी बोले तो acceleration due to gravity. Okay, इसको हम लोग 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर मानते हैं। एंड किसी किसी मैथ में अगर दिया जा, जाए तो उसको ऐसे दिया जाएगा g is equal to 10 metre per second. अगर इस तरह से दिया जाता है g का वैल्यू तो हमें इसे लेना है, अगर नहीं दिया जाएगा तो 9.8 ही लेंगे। ओके, 9.8 ही लेते हैं। चलो यहाँ पे भी हम लोग 9.8 ही लेते हैं, तो ये हो जाएगा 9.8 एंड टेन थीटा का, थीटा का वैल्यू है 15 डिग्री। ओके, तो कैलकुलेटर में टाइप करना है आपको ये रूट ओवर एंड ये ब्रैकेट के बीच में टाइप करना है, ठीक है ना। तो आपको डायरेक्ट वैल्यू मिल जाएगा। डायरेक्ट वैल्यू कितना मिलेगा बोलो दोस्तों, डायरेक्ट वैल्यू जो मिलेगा मेरे को दिख रहा है 11.5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। ये होगा critical velocity for ideal condition, ideal velocity और क्रिटिकल वेलोसिटी। ओके, इस मैथ के लिए हमारा आंसर है ये वाला, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा था दोस्तों, बिल्कुल हम लोगों ने एक ही फॉर्मूला को अप्लाई किया एंड यहाँ से हम लोगों ने क्या किया। अब देखो इसी सवाल को थोड़ा सा क्रिटिकल, अ, मतलब डिफिकल्ट बनाया जा सकता है। जैसे अगर यहाँ पे फ्रिक्शन का वैल्यू दिया जाए तो आपको अगर पूछा जाए what is the maximum speed of the vehicle so that vehicle can safely turn, ठीक है। तो व्हीकल यहाँ पे आपको फ्रिक्शन दिया जाएगा एंड व्हीकल का मैक्सिमम स्पीड पूछ लेगा कि व्हीकल का मैक्सिमम स्पीड कितना होगा सेफ टर्निंग के लिए, सेफली टर्न होने के लिए, ठीक है ना। तो इस न्यूमेरिकल को इस तरह से डिफिकल्ट किया जा सकता है। एंड तब हम लोग क्या निकालेंगे दोस्तों, तब हम लोग सेकंड फॉर्मूला को यूज़ करेंगे जो हम लोगों ने सीखा था। v का जो फॉर्मूला था v is equal to root over R G and cos sine ऐसा था कुछ, ठीक है ना। ओके चलो, तो अब हम लोग क्या करेंगे, एक और न्यूमेरिकल कर लेते हैं जो कि Bending of Cyclist से होगा, ठीक है। वो भी सिंपल सा न्यूमेरिकल लेंगे क्योंकि मैंने आपको सिखा दिए हैं फॉर्मूला, तो फॉर्मूला का यूज़ करना है, बस यूज़ करके आपको आंसर निकालना है, ठीक है। जो फॉर्मूला मैंने आज सिखाया आप लोगों को, तो वो फॉर्मूला यूज़ करके आप न्यूमेरिकल कर सकते हैं इससे रिलेटेड कोई भी, ठीक है। सिर्फ आपको याद होना चाहिए कि कौन सा फॉर्मूला कहाँ पे यूज़ करना है।
Banking of road के लिए तीन फॉर्मूला है, ठीक है ना। अगर आइडियल या फिर क्रिटिकल कंडीशन दिया जाता है, फ्रिक्शन नहीं दिया जाता है तो फिर पहले वाला फॉर्मूला, अगर फ्रिक्शन दिया जाता है एंड आपसे मैक्सिमम स्पीड पूछ लिया जाता है तो आप सेकंड वाला फॉर्मूला यूज़ कीजिएगा। अगर आपको फ्रिक्शन दिया जाता है एंड मिनिमम स्पीड पूछ लेता है तो फिर आपको थर्ड वाला फॉर्मूला यूज़ करना होगा, ठीक है। अभी देखो सेकंड क्वेश्चन में यहाँ पे फटाफट से लिख लेता हूँ। तो दोस्तों इस सवाल में क्या पूछा गया है, a cyclist while turning a circular path with speed 20 meter per second is found a bend angle of 30 degree with vertical. What is the radius of the curve of the given circular path? मतलब एक Cyclist है जो कि वर्टिकल के साथ 30 डिग्री एंगल बना के बेंड हुआ है, ठीक है, ओके। एंड Cyclist का स्पीड भी दिया गया है 20 मीटर पर सेकेंड, ओके। मतलब क्या क्या दिया गया है दोस्तों गिवन, पहला तो speed of the cyclist 20 metre per second and angle of bending 30 degree with vertical, ठीक है ना। और हमें पूछ लिया गया है आर का वैल्यू क्या होगा, तो यहाँ पे हमें फॉर्मूला पता है। फॉर्मूला क्या था दोस्तों, tan theta is equal to V square by R G. इसी फॉर्मूला को यहाँ पे यूज करना है एंड आर का वैल्यू निकालना है। तो क्या करेंगे अभी देखो, अभी आर को इधर ले आएंगे तो हमारे पास क्या रहेगा, V square by tan theta into G, ठीक है। तो जी का वैल्यू क्या लेना है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे दिया गया है तो हम लोग यहाँ पे 9.8 नहीं लेंगे, हम लोग 10 ही लेंगे क्वेश्चन में जैसे कि दिया गया है, ओके। तो v का स्क्वायर मतलब 20 का स्क्वायर होगा ऊपर एंड आपका ten thirty, ten thirty into ten, okay, ठीक है ना। इसको आपको निकालना है तो ये होगा 400, 20 का स्क्वायर 400 होता है, टेन थर्टी बोले तो आपका वैल्यू होता है one by root three into ये होगा टेन, तो ये जीरो ये जीरो वेनिश हो जाएगा, तो ये रूट थ्री ऊपर चला जाएगा, मतलब फोर्टी रूट थ्री मीटर, ठीक है, क्योंकि रेडियस निकाल रहे हैं तो मीटर होगा। अगर हम लोग रूट थ्री का वैल्यू यहाँ पे लगा के मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारे पास लगभग कितना आएगा दोस्तों, सिक्सटी नाइन पॉइंट टू एट, ठीक है, sixty nine point two eight metre होगा रेडियस ऑफ द क्या, radius of the curve. Circular path का जो कर्व का जो रेडियस होगा वो कितना होगा, sixty nine point two eight metre. तो दोस्तों ये हो गया हमारा सेकंड यूनिट खत्म, ठीक है ना। अगर सेकंड यूनिट में कोई भी डाउट रह गया होगा, कोई भी टॉपिक छूट गया होगा तो कमेंट में ज़रूर लिखना। एंड क्लासेस अगर अच्छा लग रहा है तो क्लासेस को लाइक कीजिए करें, क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है, ठीक है, ओके। तो दोस्तों अभी हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट यूनिट को स्टार्ट करेंगे, वर्क पावर एंड एनर्जी, जहाँ पे हम लोग work power and energy and friction को डिस्कस करने वाले हैं। तो उस लेक्चर पे भी आपका लगभग 7-8 क्लास रहेगा, ठीक है। मैं जल्दी जल्दी लेक्चर डालने की कोशिश करूँगा, प्लीज़ आप मुझे सपोर्ट करते रहिए अपने लाइक से, अपने कमेंट से, एंड क्लासेस को शेयर कीजिए करें, ठीक है ना। तो दोस्तों चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.